Hello everyone, welcome to Perfection IAS। और हमारा 70th BPSC के लिए जो 100 डेज 100 Article वाला सीरीज़ है, हम फिर आपके साथ जुड़ गए हैं। और इसमें हम लोग आज 85th डे पहुंचे हैं और हम लोग आज दो इंपॉर्टेंट बॉडीज़ को डिस्कस करेंगे म्यूनिसिपालिटी के अंदर जो दिया गया है वो है MPC और DPC। MPC और DPC। DPC मतलब District Planning Committee और MPC मतलब Metropolitan Planning Committee. दो Article है, दो है 243ZD जिसमें District Planning Committee है और ZE में Metropolitan Planning Committee है। क्या पर्पस है इसका वो समझते हैं। एक डिस्ट्रिक्ट के अंदर गांव के लिए अलग प्लानिंग होती है, जिला परिषद प्लान किया पूरे गांव वाले एरिया के लिए, म्यूनिसिपैलिटीज़ क्या किए शहरी एरिया के लिए किए। अब जो भी डिस्ट्रिक्ट पे अलग-अलग लेवल पे प्लानिंग हुई है उन सब प्लान को कंसोलिडेट करना और पूरे डिस्ट्रिक्ट के लिए एक डेवलपमेंट प्लान बनाना, पूरे डिस्ट्रिक्ट के लिए एक डेवलपमेंट प्लान बनाना, ये किसका काम होगा? District Planning Committee का, और उसका इम्प्लीमेंटेशन को फिर वो देखेंगे। सिमिलरली जब कोई मेट्रोपॉलिटन एरिया में ये काम करना है तो ये काम करेगा MPC, Metropolitan Planning Committee. लेकिन यहाँ पर Constitution में 243ZD और ZE में बस यही एस्पेक्ट लिखा हुआ है कि ये इनका काम रहेगा, और एक चीज़ कि बाकी इसके अंदर जो प्रॉब्लम प्रोविजंस होंगे इसके टोटल स्ट्रेंथ की, किस तरह से सीट फिल होंगी, ये सब स्टेट लेजिस्लेचर का पावर है, वो कानून बनाकर डिसाइड करेंगे। लेकिन एक प्रोविज़न कंपलसरी दे दिया गया है and that is with respect to, अगर आप देखेंगे तो DPC में जो भी स्ट्रेंथ डिसाइड होगा उसका 2/3 मेंबर कैसे इलेक्ट होगा वो दिया हुआ है। मेंबर्स ऑफ म्यूनिसिपैलिटी और चेयरपर्सन सॉरी और मेंबर्स ऑफ जिला परिषद, ये आपस में से two third sorry four fifth member, यहाँ पर इसको समझना है ध्यान से, 4/5 मेंबर को जब हम MPC की बात करेंगे तब 2/3 आएगा। 4/5 मेंबर्स DPC के कैसे चुने जाएंगे? म्यूनिसिपैलिटी के मेंबर और जिला परिषद के मेंबर आपस में से, फ्रॉम अमॉन्गस्ट देमसेल्फ, यानी कि मान लीजिए 100 स्ट्रेंथ डिसाइड हुआ DPC का, तो 80 लोगों को चुनेंगे कैसे? जो ऑलरेडी म्यूनिसिपैलिटी के सदस्य हैं और जो जिला परिषद के सदस्य हैं वो आपस में से 80 लोगों को चुन लेंगे। किस बेसिस पे? तो अर्बन और रूरल पॉपुलेशन के बेसिस पे। 60% अर्बन पॉपुलेशन है तो 48 लोग म्यूनिसिपैलिटी के मेंबर में से होंगे और 32 लोग जिला परिषद, ये पॉपुलेशन पर डिपेंड करेगा। और सिमिलरली MPC के लिए कहा गया कि जो भी स्ट्रेंथ डिसाइड हो जाए उसका 2/3 म्यूनिसिपैलिटी के मेंबर्स और चेयरपर्सन ऑफ पंचायत आपस में से चुनेंगे। यहाँ पे एक वेरी कर गया, पंचायत के साइड से चेयरपर्सन में से आपस में चुना जाएगा। कितना मेंबर? 2/3 मेंबर किसके अंदर? Metropolitan Planning Committee के अंदर। तो ये दो कॉन्स्टिट्यूशनल बॉडीज हैं जो कि आपको एक डिस्ट्रिक्ट के अंदर ओवरऑल डेवलपमेंट प्लान बनाकर उसको इम्प्लीमेंट कराने का काम करती हैं, DPC और MPC। ठीक है, चलिए, थैंक यू सो मच।